समझनी है जिंदगी तो पीछे देखो और जीना है जिंदगी तो आगे देखो। बिल्कुल जो भी तैयारी कर रहे हैं एग्जाम का, मैं तो यही बोलूंगा, पीछे जितने भी एग्जाम दिए हैं आपने, ग्रुप डी का, एएलपी का, आरपीएफ का, आप देखो आपने उस तैयारी में गलती क्या की है, उस गलती को बाहर निकलकर अब आगे बढ़िए, क्योंकि अभी आने वाला एग्जाम आपका आरआरबी जेई है, एनटीपीसी है और ग्रुप डी है। तो जो गलती कर चुके हैं उसको निकालकर आगे बढ़िए कुछ अच्छे पॉजिटिव थॉट के साथ, ताकि उस तैयारी को आप नया ऊर्जा दे पाए। इसी के साथ क्लास को स्टार्ट करूंगा और बोलूंगा जो भी चैनल के ऊपर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन के बेल को दबा दीजिएगा, ताकि पर एक अपडेट आपको मिलता रहे। और इसका सारा pdf आप Successkey98.in से डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो और जो आज कवर करने वाले हैं कितने इलेवेंथ, उससे पहले मैं बोल दूं आप लोग एक बार क्लास का टाइमिंग देख लीजिएगा। मैथ का जो क्लास का टाइमिंग है वो आज शाम को छह बजे है और Reasoning रात को दस बजे और जीएस साढ़े आठ बजे और करंट अफेयर आपको मिल ही रहा है, ठीक है। और जितने भी क्लास आपके छूटे हैं उसका प्लेलिस्ट आप लोग देख लीजिएगा, आपको चैनल पर लाइन से मिलेगा। सारा टॉपिक का प्लेलिस्ट मैंने बनाकर अपडेट कर दिया है आप लोगों के लिए, ताकि आपको वीडियो खोजने में बिल्कुल भी प्रॉब्लम ना हो, ठीक है। और आज कवर करने वाले हैं हम लोग 11th मार्च के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर, जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। देखते हैं पहला क्वेश्चन हमारे सामने क्या निकल कर आ रहा है। पहला क्वेश्चन है वो ये है, भारत ने निम्नलिखित में से किस देश के साथ दस वर्षों का जो डील है वो साइन किया है तीन बिलियन अमेरिकन डॉलर में, जिसके तहत जो परमाणु शक्ति से लैस पनडुब्बी के पट्टे पर देने का सौदा किया है। तो किस देश के साथ? वो देश है रसिया। और आज का आपका पहला क्वेश्चन यही है कि रसिया का जो करेंसी है, मुद्रा और उसका राजधानी यानी कैपिटल आपको कमेंट में बताना है, उसका आंसर क्या होगा। यह आपका आज का क्वेश्चन है, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश ने भारत और जापान के संयुक्त अंतरिक्ष संवाद की मेजबानी की है, यह आपको बताना है। तो इसका आंसर है आपका न्यू दिल्ली। और न्यू दिल्ली के जो मुख्यमंत्री है वो कौन है? वो है अरविंद केजरीवाल। और वहां के जो राज्यपाल है उनका नाम है अनिल बैजाल। चलो अगला क्वेश्चन है आपके सामने कि जितने भी जो वर्कर होते हैं ना कंस्ट्रक्शन डिपार्टमेंट में, निर्माण में, उनके लिए बहुत ही अच्छे क्वालिटी का भोजन कम दामों में सब्सिडी रेट में जो महाराष्ट्र की सरकार है उन्होंने लॉन्च किया है। ये आपको बताना है कौन से स्कीम के अंदर, उस स्कीम का नाम बताना है। तो उस स्कीम का नाम है अटल आहार योजना। ये याद रखिएगा, कम दामों पर ये जो खाना है वो मजदूरों को प्रोवाइड यानी उपलब्ध कराया जाएगा। ठीक है, चलो स्कीम का नाम याद रखिएगा और बात याद रखिएगा ये कौन सा सरकार चला रहा है, तो महाराष्ट्र सरकार चला रहा है। और महाराष्ट्र का जो कैपिटल है वो क्या है, वो है मुंबई। ठीक है, वहां के सीएम कौन है, वहां के सीएम आपके हैं देवेंद्र फडणवीस, और वहां के गवर्नर कौन है, पी सदाशिवम। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। जो अगला क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में स्वास्थ्य संगठन जो डब्ल्यू एच ओ है उसके मुख्य वैज्ञानिक के रूप में किसे मतलब बना दिया गया है, ये आपको बताना है। तो इसका आंसर है सौम्या स्वामीनाथन। ठीक है, आंसर क्या है, सौम्या स्वामीनाथन। और डब्ल्यू एच ओ का हेडक्वार्टर क्या है ये भी आपको बताना है कमेंट कर कर। बहुत इजी क्वेश्चन है, बहुत बार ये मैंने करवाया है डब्ल्यू एच ओ का हेडक्वार्टर। चलो अगला जो क्वेश्चन हमारे सामने निकल कर आ रहा है वो ये आ रहा है कि यशवंत चौहान जो राष्ट्रीय पुरस्कार है 2018 का वो किसने जीता है? तो इसका आंसर है जो फॉर्मर गवर्नर थे भारत के, यानी इसके पहले जो गवर्नर थे रघुराम राजन, उन्हें मिला है। किस लिए मिला है? इन्होंने इकोनॉमिक्स के मामले में बहुत अच्छा काम किया है, देश को बहुत ऊपर तक लेकर गए हैं, इसीलिए इनको यशवंत राय चौहान नेशनल अवार्ड दिया गया है। और एक बात, यशवंत राय चौहान का बर्थडे कब है? तो वो 12 मार्च को है। उनके 106वीं बर्थडे पर उनको ये गिफ्ट दिया जाएगा। ठीक है, किसको? रघुराम राजन को ये अवार्ड दिया जाएगा, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, गृह मंत्री राजनाथ सिंह ने हाल ही में किस शहर में सीआरपीएफ के एक परीक्षण केंद्र का उद्घाटन किया है? तो वो है जोधपुर, यहां पर रेट किया गया है, तो आंसर है आपका बिल्कुल जोधपुर। चलो अगला क्वेश्चन है, हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आ, सबका साथ सबका विकास जो कलेक्शन का एक किताब है ना, वो लॉन्च किया गया है, जो मोदी जी के द्वारा दिया गया है। वो किताब के जो लेखक है, मतलब वो पुस्तक पुस्तक किसके द्वारा लिखा गया है, तो ये आपको बताना है। तो इसका आंसर है अरुण जेटली के द्वारा। ठीक है, इन्हीं इन्होंने ही ये जो किताब है वो रिलीज की है। ठीक है, ये आप याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। किसने रिलीज किया है किताब? तो ये किताब रिलीज किया गया है अरुण जेटली के द्वारा, और नाम क्या है? सबका साथ सबका विकास। चलो अगला क्वेश्चन है हमारे सामने कि हाल ही में प्रथम Atal Bihari Vajpayee life time achievement award जो है वो किसे दिया गया है? तो इसका आंसर है ठेंगा डारलोंग को। किसको? ठेंगा डारलोंग को। तो ये थे आपके इंपॉर्टेंट करंट अफेयर 11th मार्च के का सारा pdf आपको मिल जाएगा Successkey98.in पर। और आज का क्लास का टाइमिंग देख लीजिएगा, मैथ शाम को 6 बजे, रीजनिंग 10 बजे, जीएस 8:30 बजे, और करंट अफेयर आपका हो ही गया है। और आरआरबी जेई ग्रुप डी और आपका एनटीपीसी सारे एग्जाम को लेकर चला जा रहा है, क्योंकि सिलेबस आपका ऑलमोस्ट सेम है। सो जितने भी मेरे भाई बहन देख रहे हैं सभी को दिल से गुड मॉर्निंग, आपका दिन बहुत अच्छा हो।